Good morning to all of you. आज हम लोग देख रहे हैं एस नाइन सी, जो कि एस नाइन सी पेपर हो जाता है सामाजिक विज्ञान का शिक्षण शास्त्र, यह डी एल एड सेकेंड ईयर वालों के लिए। तो ये एस नाइन सी के अंतर्गत हम लोग देख रहे हैं यूनिट थ्री, जो कि आपका नाम हो जाता है यूनिट थ्री का सामाजिक विज्ञान का शिक्षण। इसके अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक होगा, यानी जो प्रकरण होगा, उस प्रकरण का नाम हो जाता है सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में, सामाजिक विज्ञान में क्षेत्र भ्रमण तथा इसके प्रकार एवं उद्देश्य के। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सामाजिक विज्ञान में क्षेत्र भ्रमण तथा इसके प्रकार एवं उद्देश्य के बारे में, जो कि हमारा लेक्चर संख्या पाँच हो जाएगा। तो माय डियर स्टूडेंट, यहाँ पर कहता है कि सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र भ्रमण के प्रकार के बारे में अगर कहता है तो जिसके अंतर्गत कहता है कि इसका तीन प्रकार होता है। जो पहला कहता है लघु क्षेत्र भ्रमण, दूसरा कहता है सामान्य क्षेत्र भ्रमण और तीसरा कहता है दीर्घ पर्यटन। तो ये हो जाता है तीन क्षेत्र भ्रमण के प्रकार। अगर हम लोग देखते हैं क्षेत्र भ्रमण के स्थल की बात करते हैं तो स्थल के अंतर्गत आपका छः आता है, जिसके अंतर्गत पहला आता है मानवीय स्थल, दूसरा आपका आता है भौगोलिक स्थल, तीसरा आपका आता है आर्थिक स्थल, चौथा आपका आता है ऐतिहासिक स्थल, पांचवा आ जाता है आपका सामाजिक स्थल और लास्ट आता है आपका अन्य स्थल। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र भ्रमण के स्थल के बारे में, फिर मैं उसको बाद आपको बताऊंगा क्षेत्र भ्रमण के प्रकार और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसके उद्देश्य के बारे में। तो चलिए हम चालू करते हैं। तो माय डियर स्टूडेंट, यहाँ कहता है कि शिक्षण को व्यवहारिक, जीवन उपयोगी, आकर्षक, मनोरंजन तथा सरल बनाने के लिए परंपरागत विधियों से हटकर जब हम नए नए प्रयोग करते हैं तो नवाचार का नाम दिया जाता है। इन नवाचारों के भ्रमण को बड़ी सफलता के साथ प्रयोग किया जा रहा है। अनेक प्रयोगों तथा अध्ययनों से यह प्रमाणित हो चुका है कि क्षेत्र भ्रमण या क्षेत्र पर्यटन, जिसे कुछ विद्वान परिभ्रमण भी कहते हैं, कहता है कि व्यवहारिक जीवन, जीवनोपयोगी तथा आकर्षण शिक्षण सफलतापूर्वक प्रदान कर सकता है। आगे कहता है कि सामाजिक विज्ञान क्षेत्र के, सामाजिक विज्ञान शिक्षण के क्षेत्र में भी भ्रमण द्वारा सामाजिक विज्ञान के ज्ञान को व्यवहारिक तथा जीवन उपयोगी बनाया जा सकता है। कहता है सामाजिक विज्ञान की शिक्षा को व्यवहारिक तथा जीवन उपयोगी बनाने के लिए जिन सामुदायिक साधनों का प्रयोग किया जाता है, उन सभी साधनों में क्षेत्र पर्यटन अत्यधिक लोकप्रिय व महत्वपूर्ण साधन है। कहता है कि क्षेत्र भ्रमण कक्षा कक्ष के बाहर भ्रमण करने की सुनियोजित एक व्यवस्था के रूप में है, जिसकी व्यवस्था व संचालन शिक्षा क्रम का एक आवश्यक अंग माना, मानकर की जानी चाहिए। कहता है कि क्षेत्र भ्रमण के अंतर्गत हम सुविधा, उपलब्ध समय व साधन तथा उपयोगिता के अनुसार छोटी बड़ी अनेक प्रकार की यात्राओं की व्यवस्था कर सकते हैं। विद्यालय के बाहर मतदान केंद्र, पंचायत भवन, डाकघर, बैंक, चुनाव स्थल, चुनाव कार्यालय, भाषण सभा आदि का उपयोग भ्रमण करा सकते हैं। यानी कि ये विद्यालय के बाहर की बात कर रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया क्षेत्र भ्रमण के, अब मैंने आप, आपको इसके पहले मैंने आपको बताया क्षेत्र भ्रमण के स्थल के बारे में मैंने बताया। तो चलिए देखते हैं क्षेत्र भ्रमण के स्थल से तात्पर्य। कहता है कि क्षेत्र भ्रमण के स्थल, क्षेत्र भ्रमण या पर्यटक किस स्थान के लिए आयोजित किया जाए, इसके कौन-कौन से स्थान उपयुक्त है, इन सब बातों का निर्धारण छात्र विशेषताओं, पर्यटन के उद्देश्य तथा उपलब्ध साधन एवं सुविधा पर निर्भर करता है। यानी कि देखिए क्षेत्र भ्रमण स्थल के अंतर्गत सबसे पहले क्या करना चाहिए, कौन सा क्षेत्र में जाना है उसके बारे में विचार विमर्श करना जरूरी होता है, क्योंकि उससे क्या छात्र सीखेंगे, जाने का मतलब है क्या जानेंगे इत्यादि। तो वही कहता है निर्भर होता है। सुविधा की दृष्टि से क्षेत्र भ्रमण के स्थलों को निम्न वर्गों में विभक्त किया गया, यानी कि सुविधा के अकॉर्डिंग, जिसके अंतर्गत पहला कहता है मानवीय स्थल। इसमें कहता है कि इस वर्ग में हम ऐसे स्थलों को सम्मिलित करते हैं, मानवीय स्थल के अंतर्गत कहता है जो मानव प्रधान होते हैं, जैसे मेले, तमाशे, उत्सव, पंचायत घर, विधानसभा इत्यादि। तो ये हो जाता है मानवीय स्थल। भौगोलिक स्थल के अंतर्गत कहता है इस वर्ग में पर्वत, नदी, झरने, जंगल, बाँध, समुद्र, फसल आदि भौगोलिक तत्वों को शामिल करते हैं। तो ये हो जाता है भौगोलिक स्थल। तीसरा कहता है आर्थिक स्थल। तो इसके अंतर्गत कहता है इन स्थान में हम बैंक, डाकघर, बाजार, हाट, विनिमय केंद्र, उत्पादन केंद्र आदि को सम्मिलित करते हैं। ये हो जाता है आर्थिक स्थल। उसके बाद कहता है ऐतिहासिक स्थल के अंतर्गत कहता है प्राचीन भवन, ऐतिहासिक मतलब जो पुराना हो, प्राचीन स्थल, खंडहर, संग्रहालय, महल, भग्नावशेष आदि ऐतिहासिक महत्व के स्थानों को हम इस वर्ग में सम्मिलित करते हैं। पांचवा कहता है सामाजिक स्थल। तो इसमें कहता है कि संग्रहालय, पुस्तकालय, रेडियो स्टेशन, दूरदर्शन केंद्र, विश्वविद्यालय आदि स्थानों को हम इस वर्ग में सम्मिलित करते हैं। तो ये हो जाता है सामाजिक स्थल के अंतर्गत। और लास्ट में अन्य में कहता है कि अन्य के अंतर्गत police station, railway station, bus stand, जनजातियों के लिए विशिष्ट उत्सव आदि ऐसे स्थान हैं जिनका हम अपने छात्रों को भ्रमण कराकर उन्हें उपयोगी जानकारी दे सकते हैं। तो ये था माय डियर स्टूडेंट क्षेत्र भ्रमण के स्थल की बात। अब हम लोग देखेंगे क्षेत्र भ्रमण के प्रकार, जो कि मैंने आपको बताया, तो अब उसका मैं डील करने जा रहा हूँ क्षेत्र भ्रमण के प्रकार। तो यहाँ कहता है कि समय एवं क्षेत्र की दृष्टि से क्षेत्र भ्रमण के तीन प्रकार होते हैं, यानी कि समय और क्षेत्र की दृष्टि से, जिसके अंतर्गत पहला आता है लघु क्षेत्र भ्रमण। तो चलिए देखते हैं लघु क्षेत्र भ्रमण क्या कहता है। तो यहाँ कहता है लघु क्षेत्र भ्रमण समय तथा क्षेत्र की दृष्टि से लघु क्षेत्र भ्रमण अत्यंत ही सीमित होते हैं। लघु मतलब ऐसे लोग जानते हैं छोटा। साधारणतः इस प्रकार के भ्रमण विद्यालय में एक दो क्लास का अवकाश लेकर ही संपन्न किए जाते हैं। इनका क्षेत्र भी क्या होता है, सीमित होता है, यानी कि एक क्षेत्र के अंतर्गत जाया जाता है। पड़ोस के पंचायत भवन का भ्रमण, विद्यालय के कृषि फॉर्म का भ्रमण, विद्यालय के संग्रहालय का भवन आदि तक ही क्या होता है, यह सीमित होता है। कौन? लघु क्षेत्र भ्रमण। दूसरा कहता है सामान्य क्षेत्र भ्रमण। तो इसके अंतर्गत है कि सामान्य क्षेत्र भ्रमण लघु भ्रमण की तुलना में समय व क्षेत्र की दृष्टि से अपेक्षाकृत क्या होता है, अधिक व्यापक होते हैं तथा कुछ ऊंची कक्षाओं सामान्यतः माध्यमिक कक्षाओं के लिए क्या किए जाते हैं, आयोजित किए जाते हैं। इसके लिए अपेक्षाकृत समय भी कुछ अधिक चाहिए और पर्यटक स्थल भी विद्यालय प्रांगण से क्या होना चाहिए, दूर होना चाहिए, यानी घूमने का जो स्थान होना चाहिए वो विद्यालय से दूर होना चाहिए। दूसरे बड़े कस्बे का बैंक, डाकघर, बड़ा उद्योग, पंचायत की कार्यप्रणाली, न्यायालय की कार्यप्रणाली आदि के लिए आयोजित भ्रमण को हम इस वर्ग में रख सकते हैं। तो ये हो जाता है सामान्य भ्रमण क्षेत्र। तीसरा कहता है दीर्घ। तो दीर्घ के अंतर्गत क्या कहता है, दीर्घ पर्यटन के अंतर्गत कहता है क्षेत्र व समय की दृष्टि से इस प्रकार के पर्यटक काफ़ी व्यापक होते हैं। इसके लिए कई कई दिन चाहिए, यानी कि कम से कम इसके लिए लंबा समय होता है, लंबा दिन चाहिए। तथा इसमें छात्र विद्यालय प्रांगण से काफ़ी दूर भ्रमण हेतु जाते हैं, यानी कि काफ़ी दूरी पर। अब जाहिर सी बात है जब काफ़ी दूर पर जाएंगे तो समय भी ज़्यादा लगेगा, दिन भी ज़्यादा होगा। इसमें इसमें छात्र विद्यालय प्रांगण से काफ़ी दूर भ्रमण हेतु जाते हैं। इसमें सामान्यतः उच्च कक्षाओं के छात्र भाग लेते हैं, यानी कि हायर क्लास के बच्चे। राज्य या देश की राजधानी का भ्रमण इस भ्रमण में क्या होता है, आता है। तो ये हो जाता है आपका माय डियर स्टूडेंट, ये आपका हो जाता है क्षेत्र भ्रमण के प्रकार, जो कि दो हैं, तीन हैं सॉरी, लघु क्षेत्र भ्रमण, सामान्य क्षेत्र भ्रमण और दीर्घ क्षेत्र भ्रमण। अब हम लोग देखेंगे क्षेत्र भ्रमण के उद्देश्य के बारे में। तो यहाँ पर कहता है कि क्षेत्र भ्रमण के कई उद्देश्य हो सकते हैं या होते हैं। इसका इनका उद्देश्य सामान्यतः इस बात पर निर्भर करता है कि संचालन एवं आयोजन किस प्रकार एवं क्यों किया जा रहा है। पहला उद्देश्य होता है। इसका आयोजन एवं संचालन सूचनाएं प्राप्त करने, अभिवृत्तियों में परिवर्तन करने, रुचि जागृत करने, आदेशों का निर्माण करने, नवीन अनुभव प्रदान करने तथा मानसिक अवस्था को परिवर्तित करने हेतु किया जा सकता है। फलतः यही सब बातें क्षेत्र पर्यटक के विभिन्न उद्देश्यों का क्या कहती है, निर्धारण करती है। यहाँ पर कहता है कि सामाजिक विज्ञान शिक्षण में क्षेत्र भ्रमण के निम्नलिखित उद्देश्य हैं, जिसके अंतर्गत पहला आपका आता है प्रत्यक्षीकरण द्वारा नवीन सूचनाएं प्राप्त करना। दूसरा कहता है अभिवृत्तियों तथा पूर्व धारणाओं में परिवर्तन करना।
तीसरा कहता है विषय के प्रति रुचि जागृत करना। चौथा कहता है कि सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु से संबंधित नवीन अनुभव देना। और पांचवा कहता है समाज के समुदाय को व्यवहारिक ज्ञान देना। तो ये जो पांच है ये क्या है? सामाजिक विज्ञान शिक्षण में क्षेत्र भ्रमण के उद्देश्य। तो माय डियर स्टूडेंट, आज हमने आपको बताया सामाजिक विज्ञान में क्षेत्र भ्रमण तथा इसके प्रकार एवं उद्देश्य के बारे में, जिसके अंतर्गत मैंने आपको सबसे पहले बताया क्षेत्र भ्रमण में स्थल, यानी क्षेत्र भ्रमण के कौन-कौन से स्थल हो सकते हैं, जिसमें आपको मैंने बताया मानवीय स्थल, भौगोलिक स्थल, आर्थिक स्थल, ऐतिहासिक स्थल, सामाजिक स्थल तथा अन्य के बारे में। उसके बाद मैंने आपको बताया क्षेत्र भ्रमण के प्रकार, जिसके अंतर्गत हमने आपको तीन प्रकार बताए, लघु क्षेत्र भ्रमण, सामान्य क्षेत्र भ्रमण और तीसरा था दीर्घ क्षेत्र भ्रमण। और लास्ट में मैंने आपको बताया इसके उद्देश्य के बारे में। तो उद्देश्य के बारे के अंतर्गत हमने आपको बताया पांच बातों को बताया। नंबर वन बताया प्रत्यक्षीकरण द्वारा नवीन सूचनाएं प्राप्त करना। नंबर टू बताया अभिवृत्तियों तथा पूर्व धारणाओं में परिवर्तन करना। नंबर थ्री बताया विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर फोर बताया सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु से संबंधित नवीन अनुभव। और पांचवा आपको बताया समाज व समुदाय की समुदाय को व्यवहारिक ज्ञान देना। तो ये जो थे हमारा आज का टॉपिक, तो ये आज का ये हमारा टॉपिक था। सो मैं अपने इस विषय को विराम देता हूँ। So thank you, have a nice day.